हेलो फ्रेंड नमस्कार कुक्वे स्नेहा पर आपका स्वागत है आज हम डाल बना रहे हैं देखे डाल बनाने समय किन सावधानियों को हम अपनाएं हमें यूरिकेसिट की प्रॉब्लम ना हो हर इंडियन घर में डाल दिन में एक बार तो जरूर बनती है दोपर के खाने में य प्रशर कुकर में डाल देते हैं और बिना भीगोए डाल को फटावट डाल कर हल्दी नमक डाल के पका कर तड़का दे लेते हैं पर पुराने जवाने में आप देखते थे दादी नानी या मैंने अपनी जिठानियों को भी देखा है कि वो जब भी डाल बनाती थी चूले पर और बनाते समय वो ढखके रखती थी एक पतीले में और उसके बाद फिर इसकी धीमी धीमी ये कर्ची लेके ये निकालती थी तब मुझे समझ में नहीं आता था कि ये क्या है पर उन्होंने बताया कि ये डाल में से निकाल देते हैं ये जरूर निकाल देना चाहिए तो मुझे यह लगता था कि पहले चकली में दरते थे तो उसके थोड़े-मुड़े छिलके रहते थे तो उन चीजों के कारण वो निकाल दे रही है कि डाल साफ हो जाए पर ये नहीं था ये जो चीजें डाल की गंदगी है पहले वहां तो डाल पुराने समय में भीगोते नहीं थे लोग क्योंकि घर पे ही डला जाता था और पाउडर वगरे नहीं लगता था पर आजकल तो बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों में डालें डल के आती हैं जिसमें पाउडर वगरे डाले जाते हैं तो हमें क्या करना चीए कि उसे अच्छे से पहले भीगो दे हम आधे घं नहीं रखेंगे तो हमें यूरीकेसिड की समस्या हो जाएगी आजकल जो यंग एज के बच्चें हैं सीड़ी पर चड़ नहीं पाते हैं क्योंकि उन्हें यूरीकेसिड की प्रॉबलम होती देखे दाल धुल लिया था मैंने और धुल के फिर हमने दाल को पकने के लिए दाले हैं और फिर हम अन कर दिये हैं अपने इंडक्शन को या आप हाई फ्लेम पे दाल को बॉयल कर लीजिए और जब हमारी दाल बॉयल होने लगे तो इसके अंदर जो छाग सा आ रहा हो उसे आप एक कटोरे में या बरतन में निकाल दीजिए इस छाग को हमें तब तक न निकल जाए हां मैं जानती हूं कि वेडियो बहुत बड़ा हो रहा है पर आपके कोई इसकी परेशानी ना हो ये तरीका पूरी तरह से लोग जान जाएं आजकल तो फटाफट प्रेशर कुकर में डाल के लोग सीटी लगा के डाल बना देते हैं जिसके कारण हर घर में किसी को यूरिक एसिड की समस्या रहती ही है जिसके कारण घुटनों में दर्द एडी में दर्द पैरों में नसों में स्वेलिंग्स और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं तो इसे हम फटाफट इस तरह से करके निकालेंगे तीन से चार बार इसे लो मीडियम हाई फ्लेम करते हुए हमें पूरी डाल के जितना ज्यादा हो सके इसमें जो गंदगी है यानि छाग है उसे पूरी तरह निकाल दें इससे एक फायदा और भी होता है जब हमारी डाल पकती है तो जो प्रेशर कुकर का ढखकन है उस पे भी गंदगी नहीं लगती है और साथ ही साथ हमें कम स तफाई करना पड़ता है और हम बेमारी से भी बच जाते हैं यानि रोज की दवा खाने से देखिए आप देख रहे हैं कितना धेर सारा जाग निकला है जाग को हमने एक किनारे कर दिया है देखिए जाग निकालने के बाद हम इसमें हल्दी डालेंगे मैं प्रेशर कुकर में पकते समय नमक नहीं डालती हूँ आप चाहें तो इसी समय नमक डाल सकते हैं थोड़ा सा मसाला डालें गरम और टमाटर मसूर की डाल है और टमाटर डालने पे काफी हल्दी भी हो जाएगी और टेस्टी भी और फिर हम धकन बन करके सीटी लगा देंगे सिर्फ एक सीटी में डाल पक गई और इसे हम ठंडा कर लिए प्रेशर कुकर को यानि गैस निकल गई आप हम फटाफट अपने प्रेशर कुकर को खोल लेंगे और देखिए कितनी अच्छी डाल पकर तयार हैं काफी गाड़ी डाल हैं थोड़ा गाड़ी खाना पसंद करते हैं पर अगर जादा गाड़ी हो गई हो तो आप इसमें ठंडा पानी ना डालिएगा बलकि गरम पानी डालिएगा मिक्स कर ले रहे हैं हलके हाथों से और उसके बाद हम एक कटोरी पूरी गरम पानी कर रहे हैं और फिर उसे डालेंगे देखिए इंडेक्शन पे हम गरम प तो हमें याद आता है कि ऊपर कटोरी रख देते थे कटोरी में पानी और वो पानी गरम होता रहता था और नीचे हमारी दाल पकती रहती थी फिर उसी पानी को एड कर दिया जाता था दाल में अब हम फिर दाल में तड़का लगाएंगे उसके लिए मैंने पैन रखा है जीरा थोड़ा मेरे से गीला हो गया था क्योंकि हम धो रहे थे जीरा तो गलती से इसमें भी पानी चला गया जो सूखा रखे थे और फिर जीरा हम पैन में डाल देंगे ताकि वो अच्छे से गरम हो जाए उसके बाद देशी घी डालेंगे अगर आपका जीरा सूखा हो तो घी जा तेल गरम करने के बाद ही डालिएगा और थोड़े से इंग्रिडियन डाल कर फटा फट हम इसी मिर्च डाल दे रहें बहुत जादा तीखा नहींद घाने का मूर्ड है और थोड़े से करीपते कश्मीर इमेज डाल को कलर देने के लिए और इसके बाद तड़के में घी डालने के बाद आप फ्रेश खी उपर से डाल कर सर्व कर सकते हैं अब हम पूरी डाल को अपने पैन में पलट देंगे इस तरह से हमारे हल्डी हो टेस्टी डाल तयार हो गई है आप इसे डाल चावल या रोटी के साथ शर्व कर सकते हैं न BIG यूशि तरीका इस तरह से आप अपने आपको बीमारी से भी बचा सकते हैं, अब हम नमक डाल देंगे, और नमक मैंने सेंधा यूज किया है, डाल को मिक्स कर देंगे, आपको अगर हमारे डाल बनाने का ये तरीका पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिगा, चैनल को सब सब्सक्राइब कीजिगा, देखे, प्रेशर कुकर का धकन एकदम साफ है, और हमारा प्रेशर कुकर भी सिर्फ मैंने पानी से दोया, है ना यूनिक सी टिप्स?